दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो चलिए बिहार के तमाम 15 बड़े ख़वरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताए कि आप बिहार के की जिले में रहते हैं साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो के एक प्यारा लाई जरूर कर दे साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नेचे कमेंट मोक्स में जरूर पूछे बड़ी कबर दो बूंद जिन्दगे की कोरोना प्रोटोकॉल के साथ बिहार में पल्स पॉलियो अभियान 27 फरवरी से प्रारम होगा राश्ट्य पल्स पॉलियो टिका करन अभियान कीते थे पूरो में 23 जनवरी 2022 निधरित की गए थी जिसे कोरोना की वज़े से बढ़ा कर अब 27 फरवरी 2022 कर दिया गया है राज में कोरोना के बढ़ते प्रकोप से केंद्र सरकार को बिहार की स्वास्ट विवाग ने एक पत्र के माजदम से अवगत कराया था कि अब पल्स पुल्योटिका करा नभियान को चलाना जोकीम परा रहे हैं रेल मंतराले को सपीगी गौर तलावे की रेलवे भरती बोर्ड ने नॉन टेकनिकल पॉपुलर केटेगरी परिच्छा की रिजल की खिलाब अभियारती पिछले तीन दिन से विरोध परदसन कर रहे थे ये विरोध तब और बढ़ गया जब रेलवे ने समवार को गुरूबडी भरती में सिबीटी दो चर्णों में लेने की घोसना की आपको बताते कि बिहार और योपी में दोनों पर इच्छाओं के अभियरतों ने जम कर बवाल किया इस्टिशनों पर हंगामा और की ट्रेन में भी आग लाग दी गई इसके अलावा सोसल मेडिया पर भी अभियरतों ने एंटीपीसी रिजल्ट और गुरूबडी के भरती में सिबीटी टू लेने के फैसले के खिलाब आंदोलन चला रखा है रेल मंतरी और प्यम मेंदी को टेक करके लगतार ट्यूडर प बिहार बंद का एलान चात्रों की समर्तन में चात्र संगटनों ने किया हुआन जिहां चात्रों की समर्तन में अब चात्र संगटन सामने आये हैं चात्र संगटनों ने आगामे 28 जनुरी को बिहार बंद का एलान किया है चात्र संगटन आईसा एनोस ने बिहार बंद का आईसा वा नोजवान संगतन, इंकलावी नोजवान, सवा चातर संगतन अभ, चातरों के साथ खड़ा हो गिया है अंदुलन रथ अभयर्तियों पर लाथे चार्ज, मुकदमा व गिरब्तरी के किलाप, चातरी वा अंदुलन के समर्तन में छात्र संगतनों ने आगामे 28 जनौरी को बिहार बंद का अवान किया है बड़ी कबर बिहार में सरसति पुजा पर भी कोरोना का साया घरों में पुजा जुलूस पर भी रोगए जहां बिहार में कोरोना पावंदी के बज़ा से इस बार सरस्ति पूजा का आयोजन बड़े पेमाने पर नहीं होगा डीजे नहीं बजेंगे और नहीं जिलूस निकलेगा और लोग घर पर ही पूजा करेंगे आपको बदद कि बिहार में छे फरवारी तक पाबंदी बढ़ा दी गई है और चंडर सिखर सिंग दुआरा जार में नामांकन की लाश्ट डेट 30 जनवरी तक बढ़ी जिहा बिहार बिदले परिचा समिती पाटना ने इंटरमिडेट परिचा 2021 के तहद कक्चाई गारवी में एडमिसन की आखरी तारीक एक बर फिर से बढ़ा दी है अब अभियरती 30 जनवरी 2022 तक अपना नामांकन करा सकत हैं इससे पहले बिहार बोर्ड ने एंडमिसन लेने से चुके अभियरतियों के लिए 10 जनवरी तक आवेदन का मौका दिया था इससे पहले बिएस बी इंटर एंडमिसन की लाश्ट डेट 27 दिसंबर 2021 थी बड़ी कबर बिहार में अगले 72 घंटे बारिस के आसार नहीं जानिये कब से और बढ़ जाएगी ठट सकती है दरसल समुचे परदेश में पजवा और उत्तर पश्चिमी हवा चलना शुरू हो गया है आएमडी के मुताबिक निउन्तम तापमान में अगले तीन दिन में तीन से पांच डिगरी की कमी आने का पुर्वानुमान है मौसम बेगानियों के मुताबिक 28 तारीक से एक ब परवरी होने या गुम होने पर भी एकजाम की अनुमती जाने सरते जिहां बिहार बोर्ड एक फरवरी से इंटर की परिच्चा का आयोजन करने जा रहा है इंटरमिड़ की वारसिक परिच्चा 14 परवरी तक चलने वाली है इस परिच्चा के लिए बोर्ड ने सभी तैयारि पूरी कर ली है पारिच्चा में बोड ने एक तरब जहां परिचात्रियों को जोता मोजा पहन कर आने के अनुमती दे दी है वहीं वैसे परिचात्रियों को भी घबराने के जौरत नहीं है जिनके एडमिट कार्ड में कुछ गड़वड़ी हो गई है बोड ने वैसे परिचा पहचान पत्र के साथ परिच्छा केंदर पर पहुचना होगा चात्र आधार कार्ड पैन कार्ड वोटर आड़ी पासपोर्ड ड्राइविंग लाइसेंस अत्वा फोटो यूगत बैंक का पासबुक लेकर परिच्छा केंदर पर आए इसके साथ पहचान पत्र की छाया पती र हम संसोधन जी हराज में लागो पूर्ण सराबंदी कानून 2016 में एक हम संसोधन होने जा रहा है इसके ताद अब सराप पेने वालों पर कारवाई के लिए अलग से प्रावधान किया जा रहा है सराप पेने वालों से जुड़े मामलों पर कारवाई करने का दिकार या ऐसे माम जुर्माना लेकर सम्मादित आरिपो को चोड़ा जा सकता है हाला कि यह प्रावधान सराब की तसकरी, विक्री भंडारन, टांस्परेशन और सराब से जोड़े किसी तरह का धंदक करने वालों पर लागो नहीं होगा। तक्सिन लगाई जा रही है, अब टिकागरान अभियान से 12-14 साल तक के बच्चों को भी सामिल किया जाएगा, इन बच्चों को टिकाल लगाने का अभियान मार्च में सुरू हो सकता है, केंद्रिय स्वास्त मंत्राले से इसको लेकर संकित मिल गए है, जिसके बाद स्वास्त बिभाग ने इस आयू वर्ग की सूची बनाने की तैयारी करने जा रहा है, इसके लिए जल्द ही आसा, आगन बड़ी करकरता हो और एन एम को निर्देस जारी किया जाएगा, अगली बड़ी खबर बिहार में मुख्या की अनुमती से नील गाई को मारा जा सकेगा, सरकार स मिली मंजूरी, जी हफासलों को बरबाद करें, नील गाई और जंगली सुवर को लोग अब मुख्या के अनुमती से ही मार सकेंगे, पंचायती राज विभाग ने जल्वाई परिवर्तन परियावरान एवाम वन विभाग के इस प्रस्ताव को हरी जंडी दे दी है, पंचा पालग मारनी के अनुमती देने के लिए प्रादिक्रित है, पंचातिराज मंत्रे ने कहा कि खेती और बागवानी के वसलों को नुकसान पहुचाने से रोखने के लिए वन प्रानी अधिन्याम 1972 की धारा चार एस एक सी के तहत यह अधिकार मुख्या को दिया जा रहा है, ब पाड़ी कबर बिहार में ड्राइविंग लाइसेंस बनाने का नियम बदला, जहां बारतीवी सड़क दुरगटनाओं के बेच परिवहन विभाग ने लाइसेंस बनाने के नियमों में बदलाव कर दिया है, अब जिस जिले में लालिंग लाइसेंस बनाया गया है, वही से स स्टाइल लाइसेंस भी बनेगा दूसरे जिले में स्टाइल लाइसेंस बनाने का ओपसन खतम कर दिया है इस समद में परिवहन विभाग ने सब जिलों के जिला परिवहन अधिकारी को पत्र लिख कर सौप्टेयर में आवश्यक विवस्ता करने का आदिस दिया है परिवहन व लाइसेंस बना कर दूसरे जीलों में जाकर बिना टेस्ट दिये ही स्ताई लाइसेंस बना लेते थे इससे वाहन चालक गाड़ी चलाना नहीं सकते थे और दुरगटना गरस्त हो जाते थे अगली बड़ी ख़बर बिहार पुलिस कोंस्टेबल भरती की 7-22 परवरी तक होने वाले सारे रिघ दाच्चत परिचा इस्तागित दिया है इससे पले या परिचा 28 जनवरी को होनी थी जिसे स्तागित करकर 9 परवरी से होने को प्रस्तावित किया गया था अगले बड़ी खबर अप्रेल से सुरू होगी बीपीसी की लंबित परिचाए अगले मा आएगा 31 नियाइक सेवा मुथ के परिचा कर रिजल्ट जहाब बीपीसी अपने लंबित परिचाओं का आएज़न अप्रेल मा से सुरू करेगा पिछले दिनों कोरोना की तिसरी लहर के करण कई परिचाओं का आएज़न इस्तगित करना पड़ा था इसमें सरसटवी बीपीसी पीटी और सीड़ी पीटी परिचाए जैसे भी सामिल ह अब एपीसी सीड़ी और पीटी जो फरवरी मा में आएज़ित होने वाली थी अप्रेल मा में ली जाएगी जबकि सरसटवी सयूंग तो प्रारम्बिक परतियोगी तब परिच्छा मैं मा में आएज़ित होने की सम्भावना है अगली बड़ी खबर बिहार में अब एक ही नमबर से बुक होगी सरकारी और प्राइबेट एम्बूलेंस किराया भी होगा फिक्स जिहां बिहार में चल रहे सबी सरकारी एवाम नीजी एम्बूलेंस को एक ही नमबर से जोड़ने की कोशिस तीज हो गई है सबी सरकारी नेजू एम्बिलेंस को एक नमबर 102 से होगा जिसे डायल करने पर पीडी तक सहयता पहुचेगी सड़क हादसों में हतायत की सेंक्या काम करने वा तौरित मदद करने के लिए हरनीने लिया गया है परवन बिवाग के निर्देस पर स्वास्त बिवाग ने इस दिसा में प्रकरिया सुरू कर दी है मार्च तक इस काम को पूरा करने का लच रखा गया है इसके अलावा एक आपातकाली नमबर से जोडने के बाद सबी प्रावेट अमुलेंस का राज सर पर डेटा बेस सर जिले में सुआस बिवाग के पास रहेगा इनकी सरकारी निगरानी तो होगी ही अमुलेंस का किराया भी तै किया जाएगा इसके साथ राज में चल रहे सबी निजिव अमुलेंस चालोकों को और प्रसुचित पारा मेडिकल इस्टाप अनिवार रूप से रखना होगा और अंगी बड़े कबर ट्रेन में सपर में आप देर राद तक गपे नहीं फोन पर भी तेज सावन नहीं चला सकते हैं रेलवे ने लागू कर दी है ऐसी वेबस्ता जिहां यातरियों के लिए यातरा को और अधिक आरामदायक और सुखद बनाने के लिए भारते रेलवे ने नए नियमों का एक नया नियम मनाया है अब हारते रेलवे द्वारा लाओड मेजिक और लाओड फोन पर बात करने पर प्रतिबन लगाने के तयारी में है नए नियम के बाद जो यातरे तेज आवाज में बात करते या तेज संगित बजाते हुए पकड़ जाएंगे उनके साथ सकती से निपटा जाएगा इस बारे में रेलवे बोर्ड ने सभी जोनल रेलवे के नाम एक चेटी भेज़ दी है आज के लिए आपका सवाल बताए कि बिहार इंटर और मेट्रिक परिछा में सिसी टिवे केमरा लगाने का फैसला सही है या नहीं इसका जवाब आप हमें नेचे कॉमेंट करके जरूर बताए